राजधानी लखनऊ में नगर निगम के चुनावी समर में इस समय हम मौजूद हैं वार्ड नंबर उनतीस खरिका द्वितीय पे। सपा के प्रत्याशी मनोज कुमार पाल जी, जो उनकी धर्मपत्नी यहाँ पे चुनाव लड़ रही हैं, तो वो डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं। जानेंगे कैसा प्रचार चल रहा है और क्या रिस्पांस मिल रहा है उनको जनता के बीच जाने पे। अभी आप प्रचार कर रहे हैं वार्ड नंबर उनतीस में, कैसा माहौल देखने को मिल रहा है?
वार्ड खरिका द्वितीय वार्ड नंबर उनतीस में हम पिछली बार भी समाजवादी पार्टी ने हम पर विश्वास करके हमें टिकट दिया था, चुनाव लड़े और इस खरिका द्वितीय वार्ड की जनता ने मेरे साथ लगकर पूरी मेहनत और शिद्दत के साथ मुझे चुनाव लड़ाया। मैं विजेता रहा, कुछ वोटों से हार गया, लेकिन फिर माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने मुझ पर विश्वास करके मेरी पत्नी श्रीमती लक्ष्मी पाल जी को समाजवादी पार्टी सिंबल देकर खरिका द्वितीय वार्ड की जनता के बीच में भेजने का कार्य किया है। और जब से सिंबल मिला है तब से लगातार मैं जनता के बीच में जा रहा हूं और जनता पूरे तरीके से स्वागत कर रही है और वो हर बच्चे की, हर माताओं की, हर बहनों की, हर युवाओं की आवाज़ श्रीमती लक्ष्मी पाल और साइकिल का निशान आ रहा है।
अभी आप भ्रमण कर रहे हैं, आपने जैसा बताया कि पिछली बार भी आप चुनावी समर में थे यहाँ पे मैदान में। पाँच साल पहले आप याद करिए कि इन गलियों में जा रहे थे, अब पाँच साल बाद आए हैं, मतलब भ्रमण कर रहे हैं, तो आपको इस बीच में अंतराल में क्या विकास देखने को मिल रहा है, कितने काम हुआ है या नहीं हुआ?
जब पिछली बार हम तैयारी कर रहे थे, जो स्थिति पिछली बार थी उससे बदतर स्थिति आज है। पाँच साल में कोई कार्य नहीं हुआ पूरे खरिका द्वितीय वार्ड में। आप यहाँ पर हैं, आप देख सकते हैं आसपास जिस प्रकार प्रकार से भाजपा सरकार कह रही है कि गड्ढा मुक्त सरकार, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं गड्ढा युक्त सरकार नजर आ, गड्ढा युक्त सड़कें नजर आ रही हैं। और यहाँ पर पानी की निकासी को लेकर बहुत बड़ी समस्या है। अगर एक घंटा पानी बारिश हो जाती है तो ये समझ लीजिए पूरा खरिका द्वितीय वार्ड जलमग्न हो जाता है, आवास विकास लबालब भर जाता है। अभी पूर्व में पिछली बार पिछ, अभी पिछले कुछ महीना पहले अभी बारिश हुई थी तो पूरा वृंदावन कॉलोनी, पूरा सेक्टर फाइव सिक्स सेवन एट, चिरैया बाग, लौंगा खेड़ा, सब खरिका पूरा लबालब हो गया। और फिर हम लोगों को नहर कटवाना पड़ा, नहर कटवा के उसमें पानी तब गया, तब ये खाली हुआ, तब लोगों को आने जाने में थोड़ी सुविधा मुहैया हुई। ये काम अगर किसी ने किया है तो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, समाजवादी पार्टी के नेताओं ने। और हमेशा कोरोना काल आप देख लीजिए, कोरोना काल आया, सभी लोग अपने घर में बंद रहे, भाजपा के नेता, बसपा के नेता सभी अपने अपने घर में लाक रहें, क्वारंटीन रहें, लेकिन समाजवादी के नेता ही ऐसे रहें जो सड़कों पर लोगों की मदद करें, असहाय लोगों की, गरीब लोगों की, लोगों को खाना पहुंचाए। हम लोगों ने उनहत्तर दिन लोगों को घर घर खाना पहुंचाया। आप किसी से भी, यहाँ हमारे सब वार्ड क्षेत्र के हैं, आप किसी से पूछ सकते हैं। मैंने अपने स्वयं स्वयं अपने जिस जो हमसे हो सका अपने पैसे से स्वयं मैंने लोगों को खाना वितरित किया, कपड़ा वितरित किया, सूखा राशन वितरित किया।
ये तो बहुत प्रशंसा का काम है।
यहाँ तक प्रवासी मजदूर आ रहे थे आगरा एक्सप्रेस से, वहाँ भी हम लोगों ने पूरी मदद की। छोटे-छोटे बच्चों को जब देखा कि वहाँ बच्चों को पानी नहीं मिल रहा, दूध नहीं मिल रहा, तो हमने बीस-बीस लीटर एक-एक दिन में दूध दे-, देने का काम किया। तो ये समाजवादी की सोच है, आदरणीय नेताजी की सोच थी, उसी की विचारधारा पर हम लोग चलने का कार्य कर रहे हैं। और निश्चित रूप से ये खरिका द्वितीय वार्ड की जनता आपकी समाजवादी प्रत्याशी श्रीमती लक्ष्मी पाल को भारी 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 मतों से विजयी बनाकर लाएगी, तभी इस खरिका द्वितीय वार्ड के विकास संभव हो पाएगा।
आप अभी गली गली भ्रमण कर रहे हैं, आपको अवसर मिलता है तो आप दो तीन तीन पॉइंट बताइए जिन पे लगता है कि आप पावर में आते ही काम करेंगे और उस पर फोकस करके जनता की समस्याओं का निदान करेंगे।
सबसे पहले पानी निकासी का, ये पानी निकासी बहुत ही ज़रूरी है। अगर एक घंटा बारिश हो जाती है तो यहाँ पूरा जल जलमग्न हो जाता है। तो सबसे पहले मेरा प्रथम काम होगा पानी निकासी। अगर पानी निकासी हो जाएगी तो सड़कों की अवस्था वैसे ही बने रहेगी, वो जर्जर अवस्था में नहीं होंगी। दूसरा काम, जो हमारी सड़कें हैं, चाहे वृंदावन की हों, चाहे खरिका खरिका की हों, चाहे भीम टोला की हों, चाहे लौंगा खेड़ा की हों, चाहे चिरैयाबाग की हों, उन सड़कों की मरम्मत कराना, नाली बनवाना। दूसरा मेरा काम जो सबसे बड़ा काम है वो तालाबों का, तालाबों की सफाई कराना, उनका सौंदर्यीकरण कराना। आप हमारे खरिका द्वितीय वार्ड में कम से कम पाँच तालाब हैं और आप जाकर देख लीजिए, सारे तालाब पन्नियों से, कूड़ों से और पेड़ों से पूरा भरे हुए हैं। आज तक कोई उनकी सुध लेने वाला नहीं है। यहाँ तक पार्षद बने, पाँच साल रहें, लेकिन कभी पलट के देखने नहीं गए कि हमारे वार्ड का, वार्ड की क्या स्थिति है, कैसे विकास करना है। केवल अपने घर में बैठे रहें और लोगों को बस वहीं से कहानी बताते रहें कि हमने ये कर दिया, वो कर दिया।
तालाबों की आपने बात की है तो सर, जो मौजूदा सरकार है उसका सब स्वच्छता पे बहुत ज़्यादा फोकस रहा है, क्या लगता है काम नहीं हुआ है?
जी, अगर स्वच्छता पे ये भाजपा सरकार अगर वास्तव पे ज़मीन स्तर पर काम करती तो जो हमारे वार्ड में पांच पांच तालाब हैं तो इनमें किसी न किसी एक तालाब का तो सौंदर्यीकरण होता, एक किसी न किसी एक तालाब की तो सफाई होती। लेकिन आप तो यहाँ देख रहे हैं किसी तालाब की कोई सफाई नहीं हुई। आज तक पाँच साल बीत गए, भाजपा का मेयर खरिका द्वितीय वार्ड में कभी कदम नहीं रखा है, तो कैसे विकास होगा? आज भाजपा का सांसद है, भाजपा का विधायक है, भाजपा की सरकार है, भाजपा की केंद्र सरकार है, बताइए फिर भी हमारी जनता त्रस्त है। बिजली बिल कितना बढ़ गया है, गैस सिलेंडर के दाम कितने बढ़ गए हैं, लोग कितने, कितना, कितनी बेरोजगारी हो गई है, लोग त्रस्त हैं। आज भाजपा की सरकार से लोग त्रस्त हैं। और ये पाँच किलो का राशन देकर लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। आज हमारा संविधान खतरे में है। हम लोगों को पाँच किलो का राशन देकर हम लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता जा रहा है और संविधान धीरे धीरे ख़त्म किया जा रहा है। बताइए बहुजन के लोग कहाँ जाएंगे? जो बाबा साहब ने हमें ताकत दी, हमें बैठने की ताकत दी, बोलने की ताकत दी, एसडीएम, कलेक्टर, डीएम, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति तक बनाने के जो ताकत दी, आज वो संविधान खत्म करने का कार्य किया जा रहा है ये भाजपा सरकार से। और मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों को सचेत करना चाहता हूं कि आप लोग सचेत हो जाइए। अगर आप लोग इसी तरह इनकी झूठी फरेबी बातों में गुमराह होते रहें तो निश्चित रूप से ये लोग संविधान को ख़त्म कर देंगे। और आने वाले समय में ये जो चुनाव चल रहा है, बाबा साहब कहते थे कि अब राजा और रानी पेट से पैदा नहीं होगा, राजा और रानी बैलेट बॉक्स से पैदा होगा। तो ये लोग ये बैलेट बॉक्स खत्म करना चाहते हैं और राजा रानी पेट से पैदा करना चाहते हैं। तो मैं यही कह गुजारिश करता हूँ, हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि आप लोग जग जाइए। ये समय है जगने का और जगाने का, मूवमेंट का, बाबा साहब के विचारों और अधिकारों को आगे ले जाने का, और मान्यवर कांशीराम साहब का, मान्यवर मुलायम साहब, मुलायम सिंह यादव जी का और मानव लोहिया साहब का और हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी हमेशा लोगों की बात करते रहे हैं, हमेशा लोगों की चिंतन करते रहे हैं। हमेशा उन्होंने कहा है, कहा भाजपा से कि भाई आप जातिगत जनगणना कराइए, क्यों नहीं करा रहे हैं? जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। क्यों भाजपा पीछे भाग रही है? अगर हिम्मत है तो कराए, हमारी सरकार आएगी। माननीय अखिलेश यादव ने 2022 में कहा था कि हमारी सरकार बनेगी, पहले ही कैबिनेट में छः महीने के अंदर हम जातिगत गणना कराकर उसी हिसाब से हम लोगों को सम्मान देने का काम करेंगे। और माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा है, किया है। देखिए, खरिका द्वितीय से एक पाल समाज की बेटी को समाजवादी पार्टी से सिंबल देने का काम किया और खरिका प्रथम से एक ठाकुर समाज के दिनेश सिंह को टिकट देने का काम किया। आज आप देख लीजिए, हमारा पूरा 100 वार्ड, वार्ड खरिका द्वितीय, खरिका सॉरी नगर निगम के 110 वार्डों में देख लीजिए आप निकल के, उसमें आपको दिखेगा जातिगत जनगणना के हिसाब से लोगों को सम्मान देने का काम आदरणीय अखिलेश यादव ने किया।
अभी आप भ्रमण अभी आप भ्रमण कर रहे हैं, अपना प्रतिद्वंदी किसे देख रहे हैं, किससे आपकी चुनौतीपूर्ण टक्कर चल रही है?
देखिए, लड़ाई तो देखा जाए तो हमारी किसी से नहीं है, लेकिन ये झूठी पार्टी है, फरेबी पार्टी है, धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर लोगों को गुमराह कर रही है। बस हम लोगों को होशियार रहना है, जनता को होशियार रहना है, इनके फरेब में नहीं आना है। समाजवादी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में आपकी भारी प्रचंड से जीतने का काम करेगी।
धन्यवाद। हमारे साथ बात कर रहे थे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता मनोज जी। उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनका मकसद है, वो कैसे काम करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट पीयूष पांडे के साथ प्रशांत भारती, lucknownews।